इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्लास 9 के साइंस के शेप्टर नमबर 6 उत्तक के complete objective question answer कराऊंगा जितने भी यहां से question answer आपके exam में बनाए जा सकते हैं मैं उन सभी objective question answer को आप लोगों को अच्छी तरीका से बताते चला जाएंगा साथ ही साथ मैं आप लोगो यहां भी बाताते चला जाऊंगा कि कौन-कौन questions है जो आपके exam में हमेशा से repeat करता है तो आप लोग जरूर विडियो को ध्यान कुर्वक से देखिएगा और यहां भी समस्ते चला जाएगा कि कौन-कौन questions आपके exam में हमेशा repeat के जाते हैं ध्यान देंगे यहां पर आप लोग के लिए अस्मर्ण यह तैथी दिये हुए हैं तो यह सब सी जरूर आप लोग अपने घर में पढ़ लीजेगा चलिए अब हम आप लोग को objective questions सर समझाते हैं पहला questions क्या दिया हुए कि कोशिकाओं का वैसा समु जो आकरिती में समान हो तथा किसी काईर को एक साथ संपन करते हैं क्या कहलाता है तो वह उत्तक कहलाता है Q2 वैसे पादक उत्तक जो विभाजित होने की सक्तिक हो देते हैं उन्हें कहते हैं तो उन्हें अस्थाई उत्तक कहते हैं यह question पूछता है तोड़ा द्यान डखेंगे कि इस question को हमेशा पूछते आता है Q3 जड़ों एम तरनों की विरिधी वाले भाग में किस परकार का विभाजित तक पाए जाता है तो उसमें जो विभाजित तक पाए जाता है वह सिर्शस्त विभाजित तक होता है Q4, अंत विरिष्ट विविजो तक कहां पाये जाते हैं तो अंत विरिष्ट विविजो तक ओधों में पर्वसंधियों के बीच में पाये जाते हैं Q5, विविजो तक कुछिकाओं में कौन सा कुछिका अंगक नहीं पाये जाता है तो उसमें रसधानी नहीं पाये जाता है कोशन नमर 6 यह कोशन इंपोर्टेंट है हमेशा पुछता है लिखा क्या है कि सबसे अधिक पाये जाने वाला सरल यह जो अस्थाई उतक है वह पेरेंड काइमा है कौश साई उतक तो कॉछता है तो जलिये पाये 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 को क्या कहते हैं तो जल ये पॉधों में प्हेर्न काइमा को एरिन कायमा काते हैं पॉधों में लचीलापन का गून किस उत्तक चे कारण आता है čॉसमर 11 उस सरलास्थाई उत्तक का नाम आता है जिसकेकोषिखाय मिर्थ होती है कौशन इंपोर्टेंट है तो उस सरल अस्थाई उत्तक का नाम बाता है जिसकेकोषिखाय मिर्थ होती है तो वह उत्तक का नाम है Escalerum PYMAR Dev यह भी यहाँ भी question बहुत important है तो फलोयम जो है पतियों से भोजन को पोधों के विभीन भागों में पहुचाता है question number 14 पादप में किस उत्तक द्वारा जल एम खनीज लवन का सनवहन होता है तो वह होता है जाइलम के द्वारा ठीक है जरूर आद रखेंगे आप लो question number 15 देखे क्या दिया है कि पच्छ मापी अस्तंबकार एपिथिलियम कहां पाए जाते हैं तो पच्छ मापी अस्तंबकार एपिथिलियम स्मास नली में पाए जाते है question number 16 जन्तु सरीर को ढखने या बाहर अच्छा परदान करने वाले को क्या कहते है जरूर दियार रखेंगे तो उस उतक को एपिथिलियमी उतक कहते हैं question number 17 विक्की अस्तर किसके द्वारा बना होता है तो विक्की अस्तर बना होता है गहनाकार एपिथिलियम स्टे question number 18 इंप्रेंट है जरूर दियार रखेंगे कि रक्त तथा अस्ति किस परकार के उतक है तो सन्योजी परकार के उतक है question number 19 नारियल के रेशे युक्त शिल्के किस उतक से बने होते हैं तो वह उतक से बने होते हैं question important है पूछ भी सकता है question number 20 भी important है कि दो अस्तियों को आपस में जोडने वाले उस उतक को उतक को क्या कहते हैं तो दो अस्तियों को आपस में जोडने वाले उतक को सनाई उतक कहते हैं question number 21 वह सन्योजी उतक को जो मानस्तियों को अस्तियों से जोडता है क्या कहलाता है कंदर रा ओके। पषर नमबर 22 उसरों विद्धरा का नाम बताए जो नाक कांगा और स्वास नली में उपस्तित होते हैं तो उस उपस्तिक का नाम है उपस्ति उत्तक विद्धर पशण इंपर्ट है कुछ भी सकता है जारूर रखेंगे question number 24 भी important है कि निमलिखीत में से कौन सा सन्योजी उतक नहीं है इन में से जो सन्योजी उतक नहीं है वा कंकाल पेशी सन्योजी उतक नहीं है question number 25 कार्डिक पेशी उतक कहां पाए जाते हैं पाड़ी केसी उत्तक पाए जाते हैं फिर दे में ये इंप्वॉचन इंप्वाइज जरूर द्यान रखेंगे गोशन 26 भी बहुत इंपॉर्ट इधर के लगभग लगभग कोशन इंप्वॉचन इंप्वॉचन है तो सब जरूर ध्यान में रखते जाएंगे कि तंत्री का उ सब्सक्राइब आपकों다면 कि यासिलता के काण बनते है इस किया सिर्थ लख Žुल सब्सक्राइब में उसके कारण जाएलाम ट्रेकिड नहीं है कॉसन इंपोर्टेंट है जरूर ध्यान रखोगे वसन नमर्थ 30 इंपोर्टेंट है कि यहार नाली तथा मुख मुख का अस्तर किस एपिथीलियम से धाका होता है तो स्तल की एपिथीलियम से धाका हुआ होता है इन में से कौन नीरोन का भाग नहीं है तो इन में से माईटो कॉन्रिया नीरोन का भाग नहीं है इन इस भार पुछा भी हिथा आप और प्रिवाड में ठीक है, जरूर ध्यान रखोगे weeks the 33 हमारे सरीर में साका संट्षिप किस म doughnut Давайте हमारे शरेर मेंьте विसात का संट्षिणforce के दारा होता है य holders 24 एक कंट relevoquती world कितनी सेति मीटर के वोता है तो 34 का option number आपका C से जगा एक मीटर की होती है question number 35 कौन से उतक प्राया पोधों में भोजन का भंडार करते हैं तो आपका parent कायमा सही answer हो जाएगा parent कायमा उतक जो है पोधों में भोजन का भंडार करते हैं question number 36 airy low color सन्योजी उतक नहीं पाए जाता है बीच नहीं पायजाता एया class number 37 जानवरों में निम लीखित में से कौन सा उतक संकूचन और विश्राम से गुजरता है तो वह उतक का नाम है प्रेसी उतक लुए ्ड़न हिएन में से कौन आ रिखित प्रेसी उतक की विश्षिस्ता नहीं है इन इमें सो आरैखीट भी सिस्था नहीं हो वहा है यह अक्रमें बेढ़नाकर होते हैं पॉसान नमर K separate 9 कर्दिक पेस्ट की को सिखाएं कितने केंदराखों होती है तो कार्डीक बेशची को सभाओं की काेंदर ये होती है वा होती है अफ का इक होती है फॉसasm निमन लिखीत मेंसे एक क्या तंतरीका उत्तक के विश्ष्ष्ष्ष्ष के विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् Français और मधंसे jujmanu तर्व तक नहीं है वह है यह उत्तक हमारे सरीक गति के लिए सथ्दाई होते हैं पूछण निम नमें से कौन जन्तु उत्तक नहीं है इनमें से जो जन्तु उत्तक नहीं है वह है पाइमा जरूर ध्यान रखेंगे पूछ सकता है तो आपका सरवास्थाई उत्तक है तो आपका सरल अस्ताइब तक है ऐस्केरेंड काइमा पॉसर नमर फॉर्टी फाइफ निमन में से कौन विभीज़योतक नहीं है वह है पैरेंड काइमा उत्तक ऑप के पॉसर नमर फॉर्टी सेक्शन जहां आवसोसन एम स्राव होता है वहां कौन सी एपिथिलियम को सी काइम म को सिकाय मौजद होती है पॉसर नमर फॉर्टी सेवन निमलिखीत में से कौन पेश्य उत्तक नहीं है वह उपास थी उत्तक पॉसर नम बताईए जिनकी को सिकाय लंबी बेलनाकार साखारहित और बहुनाबहिकार होती है तो उस उत्तक का नाम है रेखित पैसी पॉसर नमर उस उत्तक का नाम बताए जिसकी को सिकाय वसर की गुलिकायों में भरी होती है नहीं गुलिकायों से भरी होती है तो उस उत्तक का नाम है वस अमय उत्तक ओकरे स्टननां करе कि जनतक में पाए जाते हैं यहां कुसन बहुत इंप्वर्टेंट है आप जरुर दिषान रतेंगे अगलों को वीडियो इंप्रमेटिव लगा है यह जरूर आप चैनल को सब्करब करके जा